आज मैं सर्दियों में बनने वाली बहुत ही स्पेशल चिक्की की रेसिपी लेके आई हूँ। अगर इस तरीके से आप चिक्की बना के खाएँगे तो इसके फायदे दुगुने हो जाएँगे और ये बहुत ही टेस्टी बनते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले इसे बनाने के लिए हमें चाहिए तिल। तो यहाँ पे मैंने एक कप तिल लिया है। तिल को अच्छे से भूनना है। ध्यान रखिए, तिल को जब भून रहे हो ना तो चूल्हे का हीट मीडियम रखिए और उस टाइम पे तिल को भूनिए, लगातार चलाइए और इसका कलर जब चेंज हो जाए, चटकने की आवाज आनी शुरू हो जाए तो समझिए हमारा तिल अच्छे से भुन चुका है। तो यहाँ पे जो है हमारा तिल अच्छे से भुन चुका है, इसका कलर भी बहुत ही अच्छे से चेंज हो चुका है। हम इसे एक प्लेट में निकालेंगे और इसे ठंडा होने देंगे। इसे मैंने फैला लिया एक थाली में, इसे ठंडा होने देते हैं। फिर इसी कढ़ाई में लेते हैं एक कप मूंगफली। मूंगफली को भी अच्छे से भूनेंगे। जब तक कि ये मूंगफली अच्छे से भुन ना जाए तब तक हम इसे नहीं निकालेंगे। तो मीडियम हीट पे इसे भी भूनेंगे। जाड़े के मौसम में ये जो तिल होता है ना और गुड़ बहुत ही हड्डियों के लिए फायदेमंद होता है, इसलिए इसे खाई जाती है गुड़ में डाल के। तो यहाँ पे मूंगफली का छिलका हटा लिया है मैंने इस तरीके से, और जो तिल और मूंगफली है दोनों को मिक्सी जार में डाल के थोड़ा थोड़ा चला लेंगे तो इससे ये दरदरा पिस जाएँगे। तो इसकी चिक्की बनाने पे ये फायदे बढ़ जाते हैं इसके। इससे ना ये बहुत महीन हो जाने पे ना इसके फायदे बढ़, अगर आप चबाते हैं तो पूरा नहीं चबा पाते हैं और ऐसे पीस लेने से ये ज्यादा अच्छा हो जाता है और फायदेमंद। यहाँ पे जितना गुड़ और जितना मैंने तिल लिया था, जितना मूंगफली लिया था, गुड़ हमें उतना ही लेना है। दोनों का जितना वजन था उतना हमें यहाँ गुड़ ले लिया है। मेल्ट होने के बाद इसे पानी में डाल के हमें चेक कर लेना है कि हमारी चाशनी बनी है नहीं। चाशनी जब बन जाती है ना तो आप पानी में जब एक ड्रॉप डालिएगा, मतलब जो है चाशनी की, तो अच्छे से टूट जाएगा। मतलब हमारी चाशनी बिल्कुल बन के रेडी है चिक्की बनाने के लिए। चूल्हे को ऑफ कर देते हैं। जो हमने मूंगफली और तिल को पीस के रखा है ना, थोड़ा थोड़ा डालेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे। चूल्हे को बंद ही कर देना है। वैसे आप साबुत मूंगफली और तिल की चिक्की भी बना के खा सकते हैं, मैंने उसकी भी वीडियो डाली है। लेकिन अगर आप इसे पीस के बनाते हैं, टेस्ट में भी बहुत ही अच्छा होता है और फायदे तो सच में बढ़ जाते हैं। हड्डियों के लिए तिल और मूंगफली को ज़रूर खाना चाहिए सर्दियों के मौसम में। साथ में ये पेट के लिए फायदेमंद होता है। बहुत लोगों को बहुत सारी दिक्कत तो जो दिक्कतें होती है ना वो भी इससे ठीक होता है। तिल जरूर खाना चाहिए। तो यहाँ पे अच्छे से मिक्स करने के बाद मैंने एक थाली में निकाल ली है। जब भी आप तिल और गुड़ को, तिल और मूंगफली को पीस के बना रहे हो ना चिक्की, तो उस टाइम पे ना ये गुड़ जो है थोड़ा ज़्यादा ले लीजिए, लेकिन कम ना लीजिए, बहुत दिक्कत आती है।
तो इस तरीके से आप देखिए मैंने पेड़े की तरह बना ली। आप चाहे तो अच्छे से थाली में बराबर फैला के उसे बर्फ़ी शेप में कट कर लीजिए, चिक्की जैसा उसे कट करके ले सकते हैं या फिर इसका लड्डू बना सकते हैं। खाने में ये ज़्यादा आसान होता है। खाने में अच्छे से बच्चे भी बहुत अच्छे से खा लेते हैं, अच्छे से टूट जाता है और बच्चों को सर्दियों के मौसम में ये चिक्की ज़रूर खिलानी चाहिए। सच में मतलब ये बच्चे अगर इस तरीके से आप बना के दीजिएगा ना, बच्चों को बहुत पसंद आएगा और बच्चे बहुत पसंद करेंगे। आप लंच बॉक्स में भी इसे बना के आप दे सकते हैं। तो इस तरीके से मैंने फटाफट से सारी चिक्की बना के रेडी कर ली है। कोई मेहनत भी नहीं लगा और बहुत ही जल्दी सारी की सारी चिक्की बन गई। मैं सर्दियों में ऐसी चिक्की बनाती हूँ, बच्चों को देती हूँ। बच्चों को ना ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है अगर आप इस तरीके से बना के दीजिएगा तो। तो इस तरीके से मैंने चिक्की बनाई। आप कमेंट करके बताइए आपको ये चिक्की की रेसिपी कैसी लगी। मुझे पूरी उम्मीद है घर वालों को अगर आप इस तरीके से चिक्की बना के खाए, खिलाएँगे सबको बहुत पसंद आएगी। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ।